हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। Welcome to Guidely YouTube channel. मैं हूं आपकी जीएस टीचर गुरप्रीत कौर। तो जैसा कि हम सीएचएसएल के सभी क्वेश्चंस जीएस के कवर कर रहे हैं, उसी सीरीज़ में आगे क्वेश्चन करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, लार्जेस्ट हॉकी एरेना कौन सा है, ये पूछा गया था एग्जाम में। तो ये कनाडा का बेल सेंटर इन मॉन्ट्रियल, ये हमारा हॉकी एरेना है जो कि सबसे बड़ा है विश्व में। इसी सीक्वेंस में हम आगे भी देख लेते हैं। यहाँ पर दिए गए हैं, बेल सेंटर कनाडा का है, यूनाइटेड सेंटर यूएसए का है, Bell Wells Fargo Center U S A का है, Little Caesars Arena U S A का है। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन बनाए गए हैं? तो ये हमारे जनरल विपिन रावत जी को बनाया गया है। ये इंडिया के पहले चीफ डिफेंस स्टाफ है, पहले हमारे सी डी एस है। इनको अपॉइंट किया गया था फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी में। प्रिंसिपल मिलिट्री एडवाइज़र हैं ये, ठीक है, हम याद रखेंगे इनका नाम, बहुत ही ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन हो सकता है सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए। सो गाइस याद रखेंगे हम लोग। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, आरबीआई डिप्यूटी गवर्नर किनको नियुक्त किया गया है? तो वो है मिशेल देबब्रता पात्रा। ओके गाइस, ध्यान रखेंगे हम लोग। और ये चार हुआ करते हैं, तो बाकी तीन के भी नाम हमारे यहाँ पर सीक्वेंटली दिए गए हैं। Shri M K Jain, Shri B P Kanungo, Shri N S Viswanathan. Okay guys, याद रखेंगे सभी का नाम। और ये जो मिशेल देबब्रता पात्रा है वो किन के स्थान पर आए हैं? ये शक्तिकांत दास जी के स्थान पर इन्होंने अपना पदभार संभाला है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, खेलो इंडिया यूथ गेम्स ट्वेंटी ट्वेंटी कहाँ हुए हैं? ट्वेंटी ट्वेंटी गेम्स हमारे गुवाहाटी असम में की खेले गए हैं और यहाँ पर सबसे ज़्यादा गोल्ड जिसने जीते हैं वो है हरियाणा। खेलो इंडिया गेम्स कब स्टार्ट हुए थे? ये टू थाउजेंड एटीन में स्टार्ट हुए थे। पहला गेम जो खेला गया था वो हमारा दिल्ली में खेले गए थे और दिल्ली में महाराष्ट्र महाराष्ट्र के सबसे ज़्यादा गोल्ड थे, महाराष्ट्र पहले नंबर पे था। दूसरा हमारा नाइनटीन ट्वेंटी का जो गेम खेला गया था वो महाराष्ट्र में खेला गया था, पुणे में, और यहाँ पर भी महाराष्ट्र सबसे अलग आगे था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है, photo electric ray was discovered by. Photo electric ray किसने डिस्कवर किया था? तो वो है हेनरिच रुडोल्फ हर्ट्ज ने। हेनरिच रुडोल्फ हर्ट्ज ने एटीन एटी सेवन में, जो कि जर्मन के फिजिसिस्ट हैं, उन्होंने सर्च किया था, इसका डिस्कवर किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग, Uranium is produced maximum by which country? Uranium किस कंट्री द्वारा सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस किया जाता है? तो सबसे पहले नंबर पे हमारा कजाकिस्तान आता है। इंडिया की रैंक इलेवेंथ आती है यूरेनियम प्रोडक्शन में। इसी प्रकार से सेकंड हमारा कनाडा आता है और थर्ड ऑस्ट्रेलिया में यूरेनियम प्रोडक्शन होता है।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, Garfield trophy is related to which sport? कौन से खेल से गारफील्ड ट्रॉफी रिलेटेड है? क्रिकेट से रिलेटेड है हमारी गारफील्ड ट्रॉफी। ओके, क्रिकेट से रिलेटेड और भी ट्रॉफीज़ पूछी जाती हैं जो कि यहाँ पर मेंशन की गई हैं गाइस। सी के नायडू ट्रॉफी बहुत बार एग्जाम में आ चुकी है, Duleep trophy, Deodhar trophy, Ashes, Asia cup, Barcia trophy. Okay, सभी को हमें याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, India's rank in Asia athletic championship games. तो कौन सी रैंक आई थी हमारे इंडिया की? भारत का आया था फोर्थ रैंक। ओके गाइस, याद रखेंगे, ये क्वेश्चन रिपीट हुए हैं बार बार। नेक्स्ट हमारा जो इनके बारे में बात होती है कि ये खेले कहाँ गए थे ये गेम्स। एशियन एथलेटिक चैम्पियनशिप जो हमारी दोहा कतार में खेली गई थी April twenty four twenty nineteen में। इंडिया के फोर्थ रैंक थी। इसने तीन गोल्ड जीते हैं, सिल्वर सात जीते हैं और साथ ही हमारे ब्रॉन्ज मेडल आए हैं। टोटल हमारे सेवनटीन होते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, financial emergency comes under which article of Indian constitution? भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में फाइनेंशियल इमरजेंसी को इंक्लूड किया गया है? तो वो है हमारी आर्टिकल तीन सौ साठ। आर्टिकल तीन सौ साठ में फाइनेंशियल इमरजेंसी इमरजेंसी को इंक्लूड किया गया है जो कि हमारे भारत में कभी नहीं लगी है। ठीक है, नेशनल इमरजेंसी आती है तीन सौ बावन आर्टिकल के अंतर्गत, स्टेट इमरजेंसी आती है तीन सौ छप्पन आर्टिकल के अंतर्गत और फाइनेंशियल इमरजेंसी हमारी आती है तीन सौ साठ आर्टिकल के अंतर्गत। ओके, नेक्स्ट हमारा होता है question, who won Nobel prize in physics to twenty nineteen में किसने फिजिक्स में नोबेल प्राइज़ जीता है? तो ये तीन लोग हैं जिन्होंने मिलकर नोबेल प्राइज़ जीता है फिजिक्स में। जैसे कि आप देख सकते हैं, Jim Peebles, Michel Mayor and Didier Queloz. Okay, यहाँ पर मेंशन किए गए हैं केमिस्ट्री में किसने जीता है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं गाइस, क्योंकि अगर फिजिक्स का पूछा है, केमिस्ट्री का भी पूछा जा सकता है, नोबेल पीस प्राइज़ पूछा जा सकता है, इकोनॉमिक्स में किसने जीता है और लिटरेचर में किसने जीता है, आपको किसी का भी पूछा जा सकता है guys. So please take a screenshot of this slide. Next question, Mudra scheme related to. Mudra scheme की फुल फॉर्म यहाँ पर दी गई है, micro units development and refinance agency limited. Okay guys, ये स्कीम है जो गवर्नमेंट द्वारा लॉन्च की गई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि one G B is equal to how many M B. तो वन जी बी कितने एम बी के बराबर होता है, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था। तो जो वन बाइट बनता है वो एट बिट्स से बनता है। ऐसे ही बाइट्स मिलाकर वन किलो बाइट बनता है। जैसे कि आपको डेटा यहाँ पर नज़र आ रहा है, तो हमारा एक हज़ार चौबीस एम बी को मिलाकर वन गीगाबाइट बनता है, जो कि जी बी से डिनोट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the inventor of dynamite? Alfred Nobel ने डायनामाइट का आविष्कार किया था। इन्होंने ही आगे चल के नोबेल प्राइज़ की सीरीज स्टार्ट की थी, ठीक है। इन्हीं के नाम पर नोबेल प्राइज़ जो दिए जाते हैं वो इन्हीं से रिलेटेड है। देखिए गाइस, ये क्वेश्चंस जो है ना एक ही टॉपिक के इर्द गिर्द घूमते हैं, इसीलिए हमें कोई भी टॉपिक है वो डिटेल में थोड़ा सा पढ़ लेना चाहिए। जो क्वेश्चन हमारे आए हैं उन्हीं से रिलेटेड आपके जी एस में क्वेश्चंस आएंगे। So please keep with us and अपने स्टडीज़ को जो है कंटिन्यू रखिएगा। जैसे जैसे क्वेश्चन कराए जा रहे हैं उनको थोड़ा सा डिटेल में पढ़ने की कोशिश कीजिएगा। ओके, तो अब इन्होंने डायनामाइट का आविष्कार पूछा गया है। वैसे ही कॉमन आविष्कार कुछ पूछ लिए जाते हैं, जैसे ये थॉमस एल्वा एडिसन ने लाइट बल्ब का आविष्कार किया था, इलेक्ट्रिसिटी, फिल्म, ऑडियो डिवाइसेस का आविष्कार किया गया है, ठीक है। ऐसे ही कुछ भी पूछा जा सकता है। अलेक्जेंडर ग्राहम बेल के बारे में बहुत बार पूछा जाता है, तो इन्होंने टेलीफोन का आविष्कार किया है। जॉनसन गुटेनबर्ग ने प्रिंटिंग मशीन का आविष्कार किया है। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने iron furnace stove, Franklin stove का आविष्कार किया है। एंड निकोला टेस्ला ने टेस्ला इंडक्शन मोटर का आविष्कार किया है। Scientific name of black buck. Black buck एक हिरन की तरह होता है जिसको साइंटिफिक नेम पूछा गया है एंटीलोप कार्निकेप्रा। इसका जो कार्निकेप्रा इसका साइंटिफिक नेम है गाइस, आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। और भी किस कुछ चीज़ों का साइंटिफिक नेम पूछा जाता है कॉमनली, जैसे कि मैंगो का पूछा जाता है, मैंगो का होता है मैंगीफेरा इंडिका, हमारी मटर का होता है पाइसम सटाइवम। याद रखिए गाइस, कुछ कॉमन नेम्स ही पूछे जाते हैं साइंटिफिक नेम। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, दादा साहब फाल्के अवार्ड ट्वेंटी ट्वेंटी किसको दिया गया है? तो ये दिया गया है अमिताभ बच्चन जी को, और ये इनका जो अवार्ड है वो sixty six Dada Saheb Phalke award है, ठीक है। सिक्सटी सिक्स विनर कौन बने हैं? अमिताभ बच्चन जी बने हैं, जो कि हाईएस्ट अवार्ड है सिनेमा का। ओके गाइस, यही थे हमारे क्वेश्चन। आप लोग अपना ध्यान रखिए, बच के रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को और लाइक कीजिए। Thank you guys.